दुनिया भर में हर साल 29 जुलाई को international tiger day यानी अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो आज के इस मौके पर हम लोग यही जानने का प्रयास करेंगे कि इस दिवस को मनाने की शुरुआत कैसे हुई और इस दिवस को मनाने के पीछे की क्या वजह है। इसके अलावा हम ये भी समझेंगे कि भारत समेत दुनिया के किन देशों में सर्वाधिक बाघ पाए जाते हैं और भारत सरकार ने ऐसे कौन से प्रयास किए हैं जिससे भारत में बाघों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। तो सबसे पहले आपको ये जानना चाहिए कि आज से 100 साल पहले लगभग दुनिया में एक लाख से ज़्यादा बाघ हुआ करते थे और आज उनकी संख्या घटकर मात्र हो गई है 3900। और यही कारण है कि हमें बाघों को कंजर्व करने की या फिर उनको बचाने की हमें ज़रूरत हो गई है। आप समझ सकते हैं कि 95% जो tiger थे वो पूरी तरीके से हमारी दुनिया से ख़त्म हो चुके हैं। और बाघों की संख्या को बचाने के लिए या फिर इनके कंजर्वेशन के लिए रूस के एक शहर सेंट पीटर्सबर्ग में 2010 में 13 देशों के द्वारा एक समिट होती है और उसमें दुनिया के उन 13 देशों को शामिल किया जाता है जहां पर सर्वाधिक बाघ पाए जाते हैं। और उसी दिन ये डिसाइड किया जाता है कि अब हर साल 29 जुलाई को international tiger day और global tiger day के रूप में सेलिब्रेट किया जाएगा। अब हम देख लेते हैं कि ऐसे कौन से वो 13 देश थे जिन्होंने इस समिट में पार्टिसिपेट किया था। तो इस समिट में इंडिया शामिल था, Bangladesh, Nepal, Bhutan, Myanmar, China, Indonesia, Malaysia, Laos, Thailand, Vietnam और जो होस्ट कंट्री थी वो थी रसिया। और इसमें यह डिसाइड किया गया कि हम एक प्लान बनाएंगे और उस प्लान का नाम था global tiger recovery plan. मतलब जो बाघों की संख्या इतनी ज़्यादा घट गई है, अब हम कैसे उनको रिकवर करें, और एक टारगेट रखा गया 2022 तक के लिए। और इसमें टारगेट ये रखा गया कि अब हमको बाघों की संख्या दोगुनी कर देनी है, मतलब है टी इंटू टू, मतलब जो वाइल्ड टाइगर्स हैं वो 2022 तक जितने भी उस समय 2010 में थे उससे दोगुने हो जाने चाहिए। और भारत सरकार ने इस दिशा में बहुत ही अच्छा काम किया है। और आप देख सकते हैं इधर पे 2006 में बाघों की संख्या जहां 1411 थी, वहीं 2018 में भारत में बाघों की संख्या हो जाती है 2967। और ये जो रिपोर्ट आई थी उस रिपोर्ट का नाम था all India tiger estimation report 2018। और इस रिपोर्ट में बताया गया कि भारत में लगभग 2967 बाघ हैं। और आपको ये बात जानकर आश्चर्य होगी कि दुनिया के 70% जो टाइगर्स हैं वो इंडिया में ही पाए जाते हैं। और इंडिया के अलावा हम बाकी उन कंट्रीज़ की बात करें जहां पे सर्वाधिक बाघ हैं, तो आप देख सकते हैं Russia, Indonesia, Malaysia, Nepal, Thailand, Bangladesh, Bhutan, Myanmar और बाकी वर्ल्ड में भी थोड़ी बहुत tiger पाए जाते हैं। और ये हम भारत के उन पांच राज्यों की बात करें जहां पर सर्वाधिक बाघ पाए जाते हैं, इस यदि हम रिपोर्ट की बात करें 2018 वाले की, तो आप देखिए सबसे ज़्यादा बाघ पाए जाते हैं मध्य प्रदेश में और उनकी संख्या है 526, और मध्य प्रदेश को इसलिए tiger स्टेट भी कहा जाता है। दूसरी रैंकिंग है कर्नाटका की, यहाँ पे 524 बाघ पाए जाते हैं। तीसरे में है उत्तराखंड, यहाँ पास 442 बाघ पाए जाते हैं। चौथे पर है महाराष्ट्र, यहाँ पे 312 बाघ पाए जाते हैं। और पांचवें पर है तमिलनाडु, यहाँ पर 264 बाघ पाए जाते हैं। इसके अलावा आप समझिए भारत में लगातार बाघों की संख्या बढ़ाने के लिए बहुत पहले से ही प्रयास किए जा रहे हैं। इंदिरा गांधी जी ने 1973 में ही एशियाटिक लायन की जगह पर रॉयल बंगाल tiger को नेशनल एनिमल ऑफ इंडिया बना दिया था और 1973 में ही प्रोजेक्ट tiger लॉन्च किया गया और इसका मुख्य उद्देश्य था tiger को कंजर्व करना, और ये लॉन्च किया गया था अप्रैल 1973 में उस समय की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी के द्वारा। और जिस वर्ष ये प्रोजेक्ट tiger लॉन्च किया गया उस समय भारत में tiger रिजर्व की संख्या थी मात्र 9 और आज की डेट में ये 50 प्लस हो चुके हैं। और आप यहाँ पर इंडिया के मैप में देख सकते हैं, ये है इंडिया के tiger रिजर्व। तो आप समझ सकते हैं इंडिया लगातार प्रयास कर रहा है कि भारत में बाघों की संख्या बढ़ती जाए।